चीन के लिए एक बड़ा काल, वो काल जो अरुणाचल प्रदेश में तैनात हो रहा है। जानेंगे सबसे बड़ी चीन को चोट कैसे दी भारत ने, जहां एक तरफ भारत ने सारे मंसूबों को तोड़ते हुए ये चीज किया है, तो वहीं क्या China ने एक युद्ध छेड़ दिया है। जानेंगे क्या कुछ चल रहा है जियोपॉलिटिक्स में। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। क्या है आखिर कॉग्निटिव वॉरफेयर जिसका इस्तेमाल China कर रहा है, और क्या China ने ये भारत की जो पॉलिटिकल पार्टीज है उसको टारगेट कर लिया है? इस तरीके से एक वॉरफेयर का हिस्सा कैसे बन रहे हैं लोग ही। हमने हाल ही में देखा संसद में ये बहस। पहले तो आप ये बहस देखिए। इस बहस में विपक्ष के प्रोफेसर मनोज झा ये कह रहे हैं कि 2014 के बाद आपने फॉरेन पॉलिसी को बदल दिया है, आपने चीजों को बदल दिया है, पहले चीजें ज्यादा अच्छी थी, ज्यादा
Then, then, sir, uh, he, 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 sir, then, uh, sir, then, then, uh, sir, in passing, uh, the honorable member also suggested government is indifferent, he used the word, indifferent to China.
So what?
So I want to say something, sir. If we were indifferent to China, who sent the Indian army to the borders to defend our borders? If we were indifferent to China, why are we today pressing China on disengagement and de-escalation? Why are we saying publicly that our ties are not normal? So we have no problem if there is political differences, if there is even political criticism. I have heard sometimes that my own understanding needs to be deepened. Uh, when I, I see who's giving the advice, I can only bow in respect. Huh? But I think we should not directly or indirectly criticize our Jawans. When our Jawans, sir, are standing, sir, our Jawans, our Jawans are standing, sir, in, in Yangtze, in, no please, in Yangtze at 13,000 feet. At 13,000 feet, they are standing there defending our borders. They do not, they do not deserve to have the word pitai. The word pitai should not be used for our Jawans, sir. Sir, our Jawans are standing their ground. So they should be respected, they should be honored, they should be appreciated. The, this is, this is not uh, uh, something which is appropriate.
साफ सुथरी थी। हालांकि इसके अलावे भी कई चीजें उन्होंने अपने भाषण में कहा, लेकिन मुख्य यही था कि 2014 के बाद चीजें बदली है, जिसका जवाब डॉक्टर एस जयशंकर ने ये कह के दिया कि हाँ बिल्कुल चीजें बदली हैं, 2014 के बाद हमारी पॉलिसी, फॉरेन पॉलिसी बदली है और ऐसा नहीं है कि हम बाकी चीजों के विषय में नहीं सोचते हैं। China के बारे में अगर आप ये सोच रहे हैं कि हम China मामले में अलग हैं तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर हम अलग रहते तो हम अलग-अलग कई मंचों पे ये कह चुके हैं कि हमारे बॉर्डर पर China के साथ हालात ठीक नहीं है, हम ये नहीं कहते।
हर मामले के लिए अब हमारी पॉलिसी पहले से कहीं ज्यादा क्लियर है। और विपक्ष ये सवाल करता रहा कि ठीक है, फिर भी आप हमें डिटेल दीजिए, क्या कुछ चल रहा है। यहाँ तक कि पी चिदम्बरम ने ये सवाल कर दिया कि जी ट्वेंटी में PM Modi जिनपिंग से मिले थे, थोड़ी देर के लिए ही सही, लेकिन उनके बीच में क्या बातें हुई थी वो बताइए, कितने हमारे बफर जोन और उनके बफर जोन बन रहे हैं वो बताइए। मतलब कुल मिलाकर ये देखने को मिला कि विपक्ष एक साथ इस मुद्दे पर खड़ा होने के बजाय एक दूसरे की खींचातानी में लगा हुआ है और कहीं ना कहीं ये एक वॉरफेयर का हिस्सा है। इस वॉरफेयर में एक ताकतवर देश दूसरे देश के अंदर उसकी जनता के बीच में ही फूट डाल देता है। अब इसी चीज को लेकर डॉक्टर एस जयशंकर ने ये बात कही कि अच्छी बात है, आप सवाल करते हैं, आप विरोध करते हैं, सब कुछ ठीक है, लेकिन जवान के लिए ऐसे शब्दों का इस्तेमाल ना कीजिए जिससे कि जवान का मनोबल टूटे। जैसे कि हाल ही में राहुल गांधी द्वारा इन शब्दों का इस्तेमाल किया गया कि सीमा पर हमारे जवान पीट रहे हैं, ये सब सही नहीं है। ये जवान हमारी रक्षा के लिए खड़े हैं और काफी कठिनाइयों से गुजरकर ये हमारी रक्षा कर रहे हैं। हालांकि ये बात इन्होंने बिल्कुल सही कही, पर फिर भी भारत की विपक्षी पार्टियों में एकता देखने को नहीं मिल रहा है सरकार के साथ, खास तौर पर इस मुद्दे पर। और ये एकता होना बेहद जरूरी है, वरना इस तरीके के जो वॉरफेयर हैं, इस वॉरफेयर में ये दिखलाने की कोशिश की जाती है कि आपकी सरकार मजबूत नहीं है, कमजोर है, और ऐसे में सीधे-सीधे दुश्मन को मिलता है फायदा, और ये फायदा युद्ध के समय बहुत बुरे हालात पैदा कर देता है। China इस तरह के ट्रिक इस्तेमाल करता है। खैर, जहां डॉक्टर एस जयशंकर ने ये सारी बातें कही, तो वहीं ये बात तो बिल्कुल सही है कि 2014 के बाद सरकार एकदम से बदल चुकी है। और इसका बदलने का सबसे बड़ा नमूना देखिए, पहले तो ये खबर देखिए जिसमें दलाई लामा क्या कह रहे हैं। दलाई लामा ये कह रहे हैं कि मैं चीन वापस नहीं लौटना चाहूंगा क्योंकि सबसे अच्छा जगह है भारत। भारत को लेकर दलाई लामा का दिया गया ये संदेश बेहद जरूरी है, खास तौर पर अरुणाचल प्रदेश के इलाकों के लिए भी और तिब्बत के लिए भी। अरुणाचल प्रदेश वो जगह रहा है जहां पर China ने तिब्बत के ऊपर कब्जा करने के बाद निशाना साधना शुरू कर दिया और कहा अरुणाचल प्रदेश दक्षिणी तिब्बत है और ये हिस्सा हमारा है, हम इस हिस्से को लेकर रहेंगे। इसके लिए विवाद बढ़ा। China ने भारत को ये कहा कि जब तक कोई हल नहीं निकल जाता है हमारे सीमा विवाद का, तब तक आप इस इलाके में किसी तरीके का कोई प्रोजेक्ट शुरू नहीं करोगे। हालांकि China ये बात कहता है भारत के लिए, और पीओके जो कि खुद विवादित जगह है, वहाँ उसने इंतजार नहीं किया, बल्कि उसने यहाँ पर शुरू कर दिया अपने सीपेक परियोजना को। और सिर्फ इसकी ही बात क्यों करें, अक्साई चीन में ही हाल ही में ये खबर मिला कि यहाँ रेयर अर्थ मटेरियल का बहुत बड़ा खजाना मिला है और यहाँ पर पूरा प्रोडक्शन सेटअप कर लिया है China ने। क्या ये उचित है? मतलब वो जो कुछ भी करे उसको आपको नहीं देखना है, लेकिन आप कुछ भी ऐसा ना करो जिससे कि China को समस्या हो, China को दिक्कत हो। और इसी अप्रोच में पहले की सरकारें चला करती थी। संसद में इस तरीके के बयान आते थे जिसमें ये कहा जाता था कि हाँ, हम ऐसा कुछ ना करें जिससे कि China हम पर नाराज हो जाए। और इसी के तहत अरुणाचल प्रदेश के जो ज़्यादातर इलाके हैं वहाँ न तो कोई उत्खनन का काम होता था, न ही सड़कें वगैरह प्रॉपर बनती थी। पर अब चीज़ें बदल गई हैं। भारत सरकार ने सबसे बड़ी और सबसे मुश्किल फ्रंटियर हाईवे का घोषणा कर दिया है और वो भी कहा है कि मात्र पाँच साल के अंदर ये बनकर तैयार हो जाने चाहिए। 1700 किलोमीटर का ये फ्रंटियर हाईवे बन रहा है। इस हाईवे के बनने का मतलब समझिए कि China के खिलाफ भारत को एक बहुत बड़ी बढ़त। और दूसरी बात ये समझिए कि ये 1700 किलोमीटर में से 800 किलोमीटर तो ग्रीन जोन है। ग्रीन जोन मतलब यहाँ कहीं कुछ भी नहीं है, ना कच्चा पक्का सड़क है, ना कुछ भी है। ऐसे इलाके में भारत सरकार ने घोषणा की है। अब जो मैप आपको दिख रहा है, इस मैप में दिख रहा है कि तवांग से लेकर विजयनगर इस पूरे इलाके में सड़क बनेगी और ये सड़क एक नेशनल हाईवे की तरह होगी, जहां पर रसद से लेकर सैनिक से लेकर हर चीजों को पहुंचाना आसान होगा। इसके अलावा भारत सरकार ये चाह रही है कि यहाँ आसपास गांव बसे रहें और गांव वालों के लिए काम काज, जॉब वगैरह सब कुछ यहाँ उपलब्ध हो, ताकि किसी को भी इस इलाके से कहीं जाना ना पड़े। पहली बात तो ये है कि सारी पुरानी अवधारणा तोड़कर भारत सरकार ने इसका ऐलान किया। ये चीन को सीधा-सीधा चैलेंज है। और दूसरी बड़ी बात ये है कि भारत सरकार ने इस पर काम आगे भी बढ़ा दिया। ऐसे क्या आप मानते हैं 2014 के बाद की विदेश नीति सही है या पहले की? comment कर अपनी राय जरूर बताएं।